वेल वेर्कम तुम्हार यूटूब चालर आज़ी थिल इन हिंदी दोस्तों आज हम बात करेंगे एक हीटर के बाले में मतलब जो घर में जो घर को रूम हीटर होता है जिसका नाम रूम हीटर है वो हम कहां से और कैसे और सस्ता बहतर लें जो हमसा सबसे बढ़िया है वो बता लुट भी वाइड बढ़िया लग रहा है तो कहीं ना कहीं बहुत बढ़िया है और पंत का ये है यह हीटर बहुत बढ़िया हीटर है अध्के यह सचा कहां से कीमत है नो सो चालिज रूपैं तो इसे वहसा तर लिख दी रहा है आप यहां पर सिंपल क्लिक कीजे यह यह आपको दीक रहे दर दीका हुआ आपर डेट के बरावर में यह जरह आ यह पर अगर प्रेम ज़ेयंगे तो ये शप्से सफ्ते श्थना है भलकि के तो ये सफ्यनार। ये है तो ये ही सफ्यनास है ।ो अब देवसแตह कि सफ्ता है तो कहां से श्थ रहे हैं किस तरीके दर कौन वो बढही है ये वो हीटर बता रहा हूं तो मैं जो बहुत ही बढ़िया है च्वाइत वह 46-65 Ahmed became complete iでした । बढ़ fast at 11 bastel नहीं हुआ है तो आप छे में मेरा लिंक दे रखा है आप पुर्स जाए और आप सिद्से ही टरों पहुंच चाहिए शौने दूसरे ही इससे तोड़ा कॉसली आं महँआ है पर यह उससे बढ़िया होगा ठीक है दोस्तों किछिए भीग ने लोगों बागों ने इस बीकाफी बढ़िया दे रहे रहा है अप ट्रैंगिंग पर देंगे सबसे बिखने वाली चीज़ा देखें तो यह दूसरे नंबर पहली तो पर यह दूसरा मुझे बढ़े लगा दोस्तों आप इसके यहां पर अधर पर जाकर यहां से भी यहां से खरीज सकते हो यहां से यह जो सिंपल दिखा रहा है कि यह एक हजार पचास रुपए से कम नहीं मिलने वाला आपको रेट जादे दिखेंगे पर इसके जो सबसे कम प् पर यह दो तो एक हजार पचास रुपए माप इसे खरीज सकतों इस तरीके से खरीज होंगे वह तो आपको मालूम ही है रेट के बराबर में और फर्स लिखा हुआ है तो आप इस पर किलिक करके और सिंपल जहां से सब्सक्राइब ढूंडे दूनते हैं सब्सक्राइब यो च़डियों में बी करीओं में दूनों में काम आएगा वह कौन सा है यह आपको यह है जोस्तों देखें बड़िया है बड़िया लग रहा है पर इसकी किमत भी थोड़ी उसके लगबक ही है तो सारे लगबक ही है जारे एक हजार की देंज में है यह जो सस्ता मिला यह सब्सक्राइब द्रक्राइब करें तो आप का इंटरफेस इसी परकार आमाजान पर आजाएगा सीधा आमाजान पर आजाओंगा आपको लिखने की जर्वत नहीं है और आप इसे सिंपल थरीके जहां से पर्चेस कर सकते हैं तो तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई जाए तो आप हमारे चैनलो को सब्सक्राइस कर यह नीचे देगा है लाल बटन रख क्लिक करके और हमारी वीडियो को शेर करना ना भूलिए